दुर्गा पूजा के और कुछी दिन शेश रहे गए हैं और जार्खन सरकार के द्वारा नई गाइडलाइन के कारण मुर्ति कलाकारों पर कारी का दबाव काफी बढ़ गया है क्योंकि मुर्ति कलाकारों को सरकार का गाइडलाइन आने के बाद ही काफी कम समय में सभी पूजा पंडालों में 21 अक्टुबर से पहले उपलप्त करवाना है दुर्गा पूजा के लिए मुर्तियों का सेट जिसमें देवी दुर्गा के अलावा लक्षमी सरस्वती कार्ति गनेश महिशासुर के मुर्तियां बनाने में लगबख 5-6 महिना लगते हैं और सरकार के नई गाइडलाइन आने के बाद मुर्ति कलाकारों को उसी मुर्ति को बनाने के लिए लगबख 20 दिन मिला है जिसके कारण मुर्ति कलाकार दिन रात मुर्तियां बनाने में लगे हुए हैं लेकिन गाइडलाइन जैसे अब देख सकते हैं पूजा का जस्ट 15 दिन पहले आया है अब 15 दिन में तो मूर्ती बनता नहीं है जो मूर्ती खईदार है उन लोगे तरफ से क्या दिकत सामना करना पड़ रहा है पाल की टिक रहके फिल्ट पहले तैसी गाइडलाइन में शुविदा हो जाता की चली हमें इसी गाइडलाइन के दारा में आगे भर नए वहामना अब लोग जैसे आप देखी रहे हैं तो इसके बाद जब करके तरफ से आया गरड़ लाइन का यह तो बहुत समय मुने बहुत समय काम हम लोग का मिल रहा है कि काम समय के चलती सते हम लोग मुने रात भर मुने काम करना पड़ता है खाने पीने का समस्या भी कुछ टालना पड़ता है और यही सब विशेश के समस्या हम लोग का जाले है हम लोग आज 15 तारीफ हो गया है और मंट्रा मुर्टी उनेश 20 तारीफ को मुर्ती देना है लेकिन इस कैसे हम लोग देंगे यही समस्या हम लोग यह कर रहे हैं कि यह रात दिन हट की मने देना पड़ रहे हम लोग को मुर्टी को जो फ्रम बनाते हैं उन 6 माइना पहले से हम लोग सब को सेयारी करके रखते हैं और सरकार के तरफ से गड़ लाइन का अपने आया बहुत कम समय एक माइना का अंदर में इस हालत से लेकर के हम लोग का बहुत समस्या देलना पड़ रहा है हमारा नाम है रामू मंदल और ठीक है एल सी एल सी रोड और रहा है